हेलो एब्रीवन इस वीडियो में हम सीविए सी बोड क्लास एट की मैस का सेंपल विपर 2 सॉल्फ करने जा रहे हैं इससे पहले मैंने सेंपल पेपर 1 भी पूरा सॉल्फ करके वीडियो को अपलोड किया है अगर आप जाहें तो चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं उन वीडियो का जो लेंक है वे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा तो वहाँ से भी जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं तो चले रहें स्टाट करते हैं हर एक कोर्षिन को अच्छे से समझ जियेग का और वीडियो को लाज्ट तक देखिये गा जिससे आपको समझना बहुत ज़्यादा easy हो जाएगा और यह आपके लिए आपके exam में helpful भी होगा तो चलिए start करते हैं, first question है आपका expression t square plus 3 t plus root 3 t minus root 3 brackets में can be written as यानि कि इस form को हम किस form में write कर सकते हैं, first option आपका t की power 4 plus 3, t की power 4 minus 3, t की power 4 plus 9 and t की power 4 minus 9 तो देखिए इस equation को further हम write कर सकते हैं, t square plus 3 और यह हो जाएगा आपका t square minus 3 ठीके, यहापे देखिए जो यह आपकी value दी हुई है इसको हम write कर सकते हैं, a plus b, a minus b is equal to a square minus b square ठीके, तो मैंने इस value को इसी form में transfer कर दिया है, अब देखिए यहाँ पर अगेन आपका t square plus 3 and t square minus 3 दिया हुई है, यही वाली आपकी जो form है, वो दुबारा से use होने वाली है, तो इसे हम क्या write करेंगे, t की power 4 minus 9, ठीके, तो यह आपका कौन सो option है, last वाला, तो d option आपका right है, question number 2 है, आपका count of vertices in the following shapes, ठीके, vertices find करनी है, इसमें देखिए, count कीजिए आप vertices, 1, 2, 3, 4, 5, और एक इसके back side में जो इसके साथ corner आपका मिलकर आएगा, ठीके, तो total आपके कितनी vertices हो जाएंगी, 6, तो c वाला आपका answer correct है, question number 3 है आपका, if the cost of painting 1 meter square of wooden board is rupees 5, ठीके, 1 meter square wooden को paint करने का 5 rupees cost है, तो यह पूछ रहे हैं हमसे, then the cost of painting a wooden rectangular prism of side 4 meter, 3 meter and 5 meter is, तो देखें, एक rectangular prism है, rectangular prism means, यह आपका एक cuboid है, ठीके, और cuboid को आपको paint करवाना है, तो इसमें आपका total surface area का formula लग जाएगा, और total surface area का formula आता है, 2LB plus BH plus HL, ठीके, तो आप यहाँ पर values put कर दीजे, 2, length है आपकी 4 into breath है 3 plus, उसके बाद breath है 3 into height है 5 plus, आपकी height है 5 into length है 4, अब इन सबको multiply करके plus कर लीजे, 4, 3 is a 12 plus 3, 5 is a 15 plus 5, 4 is a 20, अब यहाँ हो जाएगा 2 into 20, 30, 40 और यह 7 यहाँ कि 47, तो यहाँ पर आपका answer आजाएगा 2, 7 is a 14, 1 carry 4 is a 8 और 1, 9, 94 meter square, ठीके, अब इस 94 meter square को आप multiply कर दीजे, cost से, तो यह हो जाएगा आपका 94 into 5, 5 fours are 20, 2 carry, 5, 945 और 247, यानि कि आपका यहाँ पर जो cost निकल कर आईए वो है 470, यानि कि C वाल answer आपका correct है, question number 4 है आपका, the sum of two numbers is 80, दो number है जिनका sum 80 है and their ratio is 3 ratio 5, find the greatest amongst the two numbers, तो हमें number का sum पता है बट numbers नहीं पता है तो numbers हम let कर लेते हैं, let the first number is equals to x, then आपका second number क्या हो जाएगा, आप इन दोनों के sum में से इस number को minus कर दीजे, यानि कि 80 minus x, ठीके, आप इन दोनों number का ratio 3, ratio 5 दे रखा है, यानि कि x upon 80 minus x is equals to 3 upon 5, अब आप इनका cross multiply कर दीजे, तो यह हो जाएगा आपका 5 x is equals to, 3 को 80 से multiply करेंगे, तो यह हो जाएगा 240 minus, 3 को इससे करेंगे, तो यह हो जाएगा 3x, अब x वाली value को इधर ले आते हैं, तो यह हो जाएगा 5 x plus 3 x is equals to 240, अब next हो जाएगा 8 x is equals to 240 and x is equals to 240 upon 8, 8 1 is 8, 8 3 is 24, 0, x की value आगई है आपकी 30, तो अगर x की value 30 आगई है, तो यह तो आपका first number है, तो second number क्या हो जाएगा, 80 minus 50 is equals, 80 minus 30 is equals to 50, यह है आपका second number, तो आपका second number यहाँ पर क्या हो गया है, 50, तीक है, यानिकि greatest number जो है आपका, वो आपका 50 है, question number 5 है, the exponential expression, curly bracket, small bracket 1 by 5 की power minus 2, minus 1 by 4 की power minus 3, bracket closed into, minus 1 by 2 की power minus 4, इस value को हम किसके equal में रिख सकते हैं, तो पहले हम इसको solve करते हैं, यह दिकी power minus में है, तो इसका reciprocal कर देंगे, तो power हो जाएगी आपकी positive, ठीक है, उसी तरीके से minus 4 की भी power हम reciprocal इसका कर देंगे, 1 by 4 का 4, तो power हो जाएगी positive, ठीक है, उसके बाद multiply, यहाँ पर 2 की power हो जाएगी, 4, ठीक है, अब इनको हम expand कर लेते हैं, यानि कि 5 into 5 minus 4 into 4 into 4, और multiply 2 into 2 into 2 into 2, जो जाएगा 5 as a, 25 minus 4 for the 16, 16 for the 64, and multiply, यह भी brackets में ही है, 2 to the 4, 4 to the 8, it is 16, ठीक है, अब 64 में से 25 जाएगा, तो आपका यहाँ बचेगा minus का 39 into 16, ठीक है, अब 16 की table को 39 से multiply कर लीजे, तो आप का अंसा जाएगा 624, but value minus में होगी, because हमारा एक number minus में है, तो 624 minus में आपको दियावा है A point, A option में तो A option अपका correct है, question number 6, x upon y, यानि कि x और y की values आपको यहाँ दे हुई है, 3, 4, 6, A, if x and y are inversely proportional, then find the value of A, आपको inversely proportional है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इन values को write कीजिए, upon में, is equals to 6 upon A, जब हमारी values inversely proportional होती हैं, तो हम क्या करते हैं, numerator को denominator से multiply करते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आपका 6A is equals to 12, यानि कि 6A और 3, 4s are 12, A is equals to हो जाएगा आपका 12 upon 6, 6 बंज़ 6, 6, 2s are 12, तो A की value आ गई है आपकी यहाँ पर 2, ठीक है, तो 2 दे रखाए आपको D option में, तो D आपका correct answer हो गया है, next है question number 7, by joining the points 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, we get, जो हम इन numbers को join करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, तो इसका एक roughly figure बना लेती हुँ में, आपको graph paper पर बनाना है, तो देखे, आपका 0, 0 यहाँ होगा, 1 आपका यहाँ होगा, X का और Y का यहाँ, यहाँ की यह point, तो इनके सामने वाला number आपको यहाँ लेना पड़ेगा, इसके बाद 2 और 2, तो इसके सामने वाला number यहाँ, इसके बाद 3 और 3 और 4 और 4, तो आपकी यहाँ पर जब आप इसको line draw करेंगे, तो एक straight line draw होगी, ठीके, तो आपका option आजाएगा यहाँ पर B, ठीके, question number 8 है आपका, the rational number whose reciprocal is not a rational number, एक ऐसा number जिसका reciprocal नहीं हो सकता है, तो दिखिए 1 का reciprocal हो सकता है, 1 upon 1, minus 1 का भी हो सकता है, minus 1 upon 1, और minus 1 by 5 तो आपका reciprocal मतलब, rational number है तो उसका reciprocal हो जाएगा, बढ़ 0 एक ऐसा number है जिसका, जो कि rational number ही नहीं है और उसका reciprocal भी नहीं हो सकता है, तो आपका D option है, 0, ठीके, यानि कि इसका आप 0 upon 1 तो लिख सकते हैं, but 1 upon 0 नहीं write कर सकते हैं, because यह अभी तक fine ही नहीं हुआ है, ठीके, अब आजाएगे question number 9 पर, question number 9 है आपका, which of the following is a polyhedron, hydron, इन में से आपका polyhedron कौन सा है, तो polyhedron है आपका यहाँ पर, cuboid, ठीके, क्योंकि polyhedron क्यों इसके अंदर क्या है, आपके faces are congruent and regular polygons, ठीके, cuboid जो होता है, यह, इसके जो faces होते हैं, वो क्या होते हैं, congruent होते हैं एक दूसरे के, यानि कि similar होते हैं, और regular polygon भी है एक, और also its vertices are formed by the same number of faces, इसके जो vertices हैं और जो faces हैं वो क्या है, number equal है, इसलिए cuboid आपका एक polyhedron है, जो लिए कोशे number 10 देखते हैं, which rational number is equal to its cube, कौन सा rational number ऐसा है, जिसका cube उसके equal है, तो देखिए 1 का cube जब हम करेंगे, तो 1 ही आएगा, 2 का cube करेंगे, तो वो 8 आएगा, 3 का cube करेंगे, तो वो आए जाएगा आपका 27, और 4 का cube करेंगे, तो वो जाएगा आपका 64, तो 1 ही एक ऐसा rational number है, जिसका cube भी 1 ही आया है, तो आपका A वाला option correct है, question number 11 है, आपका, if selling price is equals to 380, and sales tax is 4%, then the amount of sales tax is given by, तो sales tax आपका कितना होगा, वो आपको बताना है, तो sales tax कैसे find करेंगे हम, is equals to percent of sales tax into selling price, तो यह हो जाएगा आपका 4 upon me 100 into 380, तो जीरो से जीरो कट, यहाँ पर हो जाएगा आपका 2, 5 is the 10, 2, 1 is the 2, 2, 9 is the 18, आपके पास value आजाएगी, हहाँ पर 9, 4 is the, मितलब 4, 9 is the 36, 3 carry, 4 is the 4, और 3, 7, 76 upon 5, अब आप 5 से इसको divide कर दीजिए, 5 is the 5, minus किया 2, इस 6 को निचे लिया, 5 is the 25, minus किया 1, point लगा के 0 लगाया, 5 to the 10, ठीके, तो आपकी value आ गई है, यहाँ पर cut करने के बाद, 15.20 भी लगा लीजिए, तो आपका 15.20 आ रहा है, D वाले में, तो D वाल option आपका correct है, question number 12 है, the equation 4, x minus 1, is equals to 3, by x plus 7, can also be written as, तो इसे हम किस form में और write कर सकते हैं, तो हम इसको cross multiply करेंगे, पहले x minus 1, is equals to 3, upon me x plus 7, cross multiply होगा, तो यह हो जाएगा, आपका 4, x plus 4, 7, जा 28, is equals to 3, को x से करेंगे, तो 3, x और 3, को minus 1 से करेंगे, तो minus 3, आप without x वाली, और x वाली values को, एक साथ ले लेते हैं, तो यह हो जाएगा, 4, x minus 3, x, is equals to minus 3, और minus का 28, तो यह हो जाएगा, आपका x, is equals to minus का 31, और इसे आप राइट कर सकते हैं, x plus 31, is equals to 0, यानि कि आपका जो option है, वो c वाला, करेक्ट है, तो आई होप आपको, सब भी questions, अच्छे से समझ में आए होंगे, तो वीडियो को, लाइक किजिए, ज्यादा स्यादा शेर किजिए, और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस किजिए, जिससे आपको मेरे आने वाली न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन, टाइम पर मिल सके, थैंक यू, जिससे दो,